हिंदू धर्म में वास्तुशास्त्र को बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। वास्तुशास्त्र में घर की हर छोटी से लेकर बड़ी वस्तु को रखने के कुछ नियम बताए गए हैं, जिनका ध्यान रखा जाए तो व्यक्ति के जीवन में सुख समृद्धि बनी रहती है। वास्तुशास्त्र में कुछ ऐसे छोटे छोटे उपाय बताए गए हैं, जिन्हें करने से घर में सुख शांति बनी रहती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ वास्तु उपाय को करने से तनाव से भी मुक्ति पाए जा सकती है? सोते समय दिशाओं का रखें ध्यान। वास्तु के अनुसार हमेशा दक्षिण या पूर्व दिशा में सिर करके सोने की सलाह दी जाती है। भूलकर भी उत्तर दिशा की ओर सिर करके न सोएँ, क्योंकि ऐसा करने पर आपके पैर दक्षिण दिशा में होंगे, जिसके कारण आप तमाम तरह के मानसिक तनाव से घिर सकते हैं। वास्तु के अनुसार अगर आप मानसिक तनाव से बचना चाहते हैं और चैन की नींद लेना चाहते हैं तो सोते समय दिशाओं का पूरा ध्यान रखें। बेडरूम में न रखें ये चीजें। वास्तु के अनुसार शयन कक्ष, सोने के कमरा में भूलकर भी शीशा या ड्रेसिंग टेबल नहीं रखना चाहिए। अगर आपके पास इसका कोई विकल्प नहीं है तो ही आप इसमें पर्दा लगा दें और इसे इस्तेमाल करने के बाद ढककर रख दें। इसी तरह बेडरूम में टीवी लगाने से भी बचना चाहिए। अगर आपके पास इसका भी कोई विकल्प नहीं है तो इसे इस्तेमाल करने के बाद इसे पर्दे से ढक दें। आंगन में इन बातों का रखें ध्यान। वास्तु के अनुसार घर का आंगन आदि कभी भी जर्जर हालत में नहीं होना चाहिए और न ही इस स्थान पर कूड़ा कचरा या भारी सामान रखना चाहिए। वास्तु के अनुसार इस नियम की अनदेखी करने वाले घर में मानसिक दबाव बना रहता है। साथ ही खराब इलेक्ट्रॉनिक सामान भी घर में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि इससे नकारात्मक ऊर्जा पैदा होती है, जो मानसिक तनाव और कलह का कारण बनती है। इस तरह नहीं होने चाहिए दरवाजे। वास्तु के अनुसार घर में कभी भी दो दरवाजे एक दूसरे के सामने नहीं होने चाहिए। इसे वास्तु में एक गंभीर दोष माना जाता है, जिसके कारण उस घर में रहने वाले लोगों की आर्थिक समस्याएं बढ़ जाती हैं।